कि अब लोग हम लोग पार्ट वन के अंदर बात कर चुके थे शोडिंजर वेव एक्वेश्चन की वहाँ पर मैंने आपको शोडिंजर वेव एक्वेश्चन के साथ साथ और क्या बताया था हमने वहाँ पर पूरा हमारा खतम कर दे था सोडिंजर वेव एक्वेश्चन और कौांटम नंबर और उसके उपर जईएवांस में आय हुए सवाल और जईएवांस किस किस पैटन पर सवाल पूछ सकता है कुछ नए सवाल भी हमने देखे थे उसी चीज़ को कंटीनिव करते ह हम पहुंसते हैं बोहर मॉडल पे हम पढ़ेंगे आज बोहर मॉडल के बारे में देखें कुछ फॉर्मुले किस तरीके से बोहर मॉडल के फॉर्मुले पे जई एडवांस सवाल पूछता है उसी के साथ साथ एक और चीज़ आप लोग क्या देखोगे कि क्वांटम मेकैनिकल मॉडल जो हम पढ़ते हैं तो हाइसनबर्ग और डी ब्लॉग ली वेवलेंग किस तरीके से जई एडवांस के लिए इंपॉटेंट हैं और कैसे सवाल पूछे जाते हैं जई एडवांस के अंदर डी ब्लॉग ली और हाइसनबर्ग के उपर तो आईए स्टार्ट करते हैं के लिए तयार होते हैं तेजस के अंदर और हमां अपनी एडवांस के सवालों के साथ और एक और चीज़ पक्का करेंगे कि अगर कोई सवाल में आता है तो हम उसको गलती नहीं करेंगे क्योंकि फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों में यह टॉपिक है और दोनों में दोनी लिए नंबर आने के चांसे बहुत ही ज्यादा है क्योंकि बहुत ही आसान सवाल आते चलिए स्टार्ट करते हमारे पास हमारा आज का टॉपिक बोहर आटॉमिक नोडल दिया तो इसने क्या पता ऐता अब को इसने इतने पॉस्चुलेट दिये थे कि इस तरीके से हो सकता है इसमें आटम बात करें आटम कंसिस्ट वेरी लोग वेरी हाई पॉजटिवली चार्ज नूग्लेस एडिट सेंटर यानि उसके सेंटर पर एक क्या होता है एक आपका वैरी हैवी पॉजटिव चार्ज वैरी स्मॉल एड़नितलेटीटलेटीट की जगापो की जगाप पर अध至 क्या करता है इलेक्ट्रों कु अपने चारहों त्सक्राशिक चारहों खोंगते हैं नेगेड़ बने Would दो लिए न वही इस positive चार्ज जो positively चार्ज वाला न्यूक्लिस यह इसी के चारो और आपके क्या होंगे न्यूक्लिएस के अराउंड ही क्या होंगे electron reveal revolve अराउंड दा न्यूक्लिएस इन शर्कुलर और बिडाउट इमितिंग एनर्जी यह जहां दो सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए अगली देखते हैं आउट इन्पाइट अर्बिटल एन एलेक्ट्रों रिवाल्विंग ऑन अन्ली इन दोज ऑर्बिटल उसी ऑर्बिटल में क्या करेगा ट्रावल करेगा जो आपको पता है एनेच अपॉन टूपाइग इन टिघर मल्टिपल होते हैं सवाल पूछा हुआ उसको भी हम करेंगे किस तरीके से होता है वह देखेंगे और इसे रिलेटेड और कौन कौनु से नोसक्ते उनके बारे में बिस्कूषिन करेंग चलिए यहाँ पर क्या है एंज आपका यह पॉसे उगयं टों ट्री 10 5 6 7 8 हो सकता है पॉजिटिव इंडिजन 1 2 3 4 5 6 7 8 आगे सौन बढ़ता रहेगा और इसी के फॉर्म में क्या होता है यह एच अपॉन 2 पाई की बात करूं तो क्या होगा यह एच अपॉन 2 पाई इस तरीके से क्या होगा इलेक्टोन में रिवाल करता रहेगा यह पॉस्चुलेट है इंपॉर्टन थियोरी में आता है इसलिए मैंने हाँ पर पूट के है आप लोगों के लिए अगला देखते हैं इंपॉर्टन फॉर्मुला अब यह जो है ना यह काम की चीज़ इंपॉर् और यहां पर क्या देख लिया इनर्जी का डिफरेंस का फॉर्मुला देख लिया देखिए सबके नाम एन इकल डू नमबर फॉर्बिट है जैडिस अटॉमिक नमबर एम क्या है मास ओफ एलेक्ट्रों जानते हैं कितना होता है मास ओफ एलेक्ट्रों नाइन पॉइंटू टैन की पावर माइनस थर्टीवन के जी पीटा सब पढ़के आचुके हैं बस ओव आपको बेसिक्स पता है अगर आपको बेसिक्स पता है अगर आपको बेसिक्स अच्छे से पता है तो इसके सवाल गलती होने के चांसे नहीं होते हैं चलिए इस दा टोटल एनरजी एंड डेल्टा इस दा मैगनिट्यूट ऑफ एनरजी मैगनिट्यूट ऑफ एनरजी रिलीजेज वन इलेक्ट्रों कितना होता है फ्रॉम एंटू इन टू से एनवन जब इलेक्ट्रों ट्रांजिशन करता है उसमें जो एनरजी रिलीज होती है वह क्या है आपका डेल्टा यह सभी फॉर्मुले ध्यान रखते हैं इनके उपर सवाल भी आये हुए हैं क्यों आये हुए हैं चलिए देखते हैं और देखते हैं यहां पर क्य पड़ा पड़ा था एनरजी के फॉर्मुले के अकोर्डिंग आप क्या करते हैं इस टेबल को फॉर्म कर सकते हैं एनरजी का फॉर्मुला क्या कहता है मेरे पास जो हमने पड़ा एकवल टू माइनस ओफ 13.6 इंटू z square upon n square जैसे जैसे आप values put on करते जाओगे वैसे वैसे आपका यह answer आता चला जाएगा यहां मैंने टेबल इसलिए रखी है क्योंकि कई पर क्या होता है लोगों को लगता है कि सब्सक्राइब बना के देखें बिल्कुल बना के सारी चीज़े रखी हुई आपको यहां से बहु एक एंसे घ्जामपल देख लएते हैं सिर हमने एक फॉर्मॉला यहां पर हमने कुछ मिबहूंद भॉला जाता है बीटा बोहर मॉडल के अंदर फॉर्मॉला याद होना जड़ूरी है बॉर Murray ओ देखो दिमाग में चाप लगो अच्छे ब cooked dir बढ़ते हैं चलिए अगला सवाल देखते हैं अगला सवाल है दे रीडियस ओफ विच दा फॉलोविंग और बिटल इस सेम अस दैट ऑफ फॉस्ट ऑर्बिटल ऑफ हाइट्रोजन एटम फॉस्ट ऑर्बिटल अगर मैं हाइट्रोजन एटम यह आर का फॉर्मुला लिखूं फॉर्मुला होता है क्या है विटा इनौट इन टू एन स्कॉायर अपॉन जैड होता है अगर मैं फॉस्ट ऑर्बिटल ऑफ हाइट्रोजन एटम की बात करूं तो यहां से आर की वैलिव कितने निकल के आगई ए नौट मिज़के अब सवाल कह रहा है कि जैसे आर की वैल्य निकल के आई फर्स्ट बोहर और्बिटल के लिए फर्स्ट बोहर ऑफ हाइट्रोजन और्बिटल आटम के लिए तो इन में से a b c d में से कौन सा option है जो इसको फुल्फिल करेगा जो इसको क्या कर रहा है फुल्फिल कर रहा है तो चलो आओ देखते हैं कैसे कौन सा option फुल्फिल कर रहा है तो देखो कैसे करें इसको अगर मैं इसको देखू ध्यान से तो देखो यहां पर क्या है अगर मैं helium atom लेता हूं helium atom simple direct solve करते यह नौट क्या होगा एनि स्कुआयर अपॉन जर अगर यह अनोट आना चाहिए इसका मतलब क्या हो जाया जिसके लिए एनिस्कुआयर की वैल्यू किसके बराबर हो जाया है जैड के बराबर ऐनिस्कुआयर की वैल्यू अप्वायल्यू एनिस्कुआय करोगे तो फोर आया और जाड कितना देरका है तो तो यह गलत ऑप्षण यूज पर हो गया और हैंट कितना है और वित्ज स्थासा डिल्य खैस्ना आपकेल। कि टू स्क्वाइर फोर और बेरिलियम के लिए जाड कितना होता है फोर लो आगे आंसर क्यों कौन सा हो गया अब देखो क्या यह सवाल के अंदर कितना आसान सवाल पूछा गया था केवल फॉर्मुला इसके पहले वाला सवाल भी जैएडवांस का था जो कहें सिंपल फॉर् यह देखते हैं अग् Slowly अग्राज यहां पर दे रखा है Kinetic Energy आपको देखा कायनेटिक एनरजी और सवाल को ध्यान से देखो कहुँआ क्या होगा इनॉटिज दॉआ रेडियेस चलो ठीक है अगे निये फॉर्मलिले प्या क्या अधन क्या निकलना का निकालना का काइनेटिक एनेर्जी नीकालनी है तो चलिए start करते solve करना मुझे पता है एम वी आर इक्वल टू क्या होजाएगा एन-च अपर फिर इकल क्या होता है मुझे इस तरफ क्या बनाना है काइनेटिक एनरजी बनानी है काइनेटिक एनरजी अगर मुझे यहां पर लेकर ठीक है multiply में क्या आ गया यहां पर आजा ठीक है अब क्या करते हैं kinetic energy के एकर में बात करूं Twin kinetic energy equal to क्या होता है 1 MP2 होता है ना कि यहीं होता है kinetic energy equal to half MP2 तो मुझे क्यों लग रहा है अगर मैं इसका square कर दो कर देता हूं मैं इसका square कर दिया, square करके यहां लिख देते हैं m v का whole square equal to कितना हो गया यह मेरा n square h square divided by 4 pi pi square और यह हो गया आपका r square ठेक है? अब एक और चीज़ क्या करते हैं 1 by 2 से multiply भी कर देते हैं यह हो जाएगा आपका m square v square 1 by 2 n square h square divided by 8 pi square और यह हो गया मेरा r square ठेक है? m को इदर रहने देते हैं इसको इदर ट्रांसफर कर देते हैं 1 m नीचे ट्रांसफर कर देते हैं तो यह क्या बन जाएगा? 1 by 2 mv square equal to 1 by 2 mv square equal to क्या बना आपका? बन जाएगा? n square h square divided by क्या हो जाएगा आपका? 8 pi square r square m हो गया हाँ या ना? अब देखो यह क्या बन गया आपका? यह निकल के आगया kinetic energy चलो ठीक है यह आगया kinetic energy और जैसे ही आप देखोगे तो यहाँ a naught is बहर radius दे रखा हैं के अंदर मुझे a naught दे रखा है तो क्या मुझे यहाँ से आर की value रखनी पड़ेगी? चलो ठीक है हम यहाँ से क्या कर देते हैं? आर की value रख देते हैं a naught into n square upon z अगर सवाल में देखें तो क्या दे रखा है electron second hydrogen atom दे रखा है यहाँ पर मेरे पास जो आर आया आर कितना आ गया? आर आ गया a naught into n square तो चलो r की value उठाके इस equation में रख देते हैं तो क्या हो जाएगा? kinetic energy equal to n square h square divided by कितना हो गया मेरे पास? 8 pi square और r की value किती है? a naught into n square यानि value पुट करते ही क्या हो जाएगा यह a naught का square multiply by n square का मतलब इनकी power 4 n की power कितनी निकल के आ गई? 4 निकल के आ गई और मेरे पास m जो है वो पहले सही है into small m तो 4 से क्या हो गया? यह power cut out हो गया कितना है kinetic energy की value? तो kinetic energy की value मेरे पास निकल के आई h square 8 pi square into a naught square multiply by n square into m अब यहाँ पर सवाल ने क्या दे रखा है? अगर हम सवाल को धिहान से देखें तो सवाल ने दे रखा है 4 किस के लिए पूछा है? second bohar orbital के लिए second bohar orbital के लिए तो क्या इसने n की value में जो दे दी? हाँ या ना? क्या इसने n की value दो दे दी तो चलो अगर n की value दो दे दी तो यहां से अगर हम देखें तो kinetic energy equal to कितना आ जाएगा यह हो गया? h upon 2 रखते हैं तो कितना हो जाएगा? 2 की power 2 मतलब 4 यानि 32 h square 32 pi square into a naught का square into m हो गया क्या यहीं आ गई kinetic energy for bohar second orbital आया नह तो अगर हम check करें तो कौनसा option correct हो रहा है है हाँ से अगर हम देखें तो 4 pi r square m a square कि यहां से अगर हम देख रहे हैं तो मेरा consumption correct हो गया यहां से हम देखें तो option number मेरा C correct हो गया option number C or D similar दे रखें तो यहां पर changes आएगा कुछ यहां गलत है कौन सा करेक्ट होगा सी यह नहीं होगा ड के अंदर क्या आपका यह नहीं सवाल है देखा आपको कैशा करना के वल न पता है अगर आपको को डेरिवीशन पता हैं तो आप आराम से सवाल को कर सकते हैं चलिए ठीक है अगला देखते हैं अगला देखते हैं परेग्राफ पॉर दा क्यों सवाल के लिए कल भी ऐसा सवाल देखा था जिसका हमें कि वल एक ही पाट किया था दो आई देखते हैं दा हाइट्रोजन लाइक स्पीशीज लीथियम प्लस तू इस अन्द स्पैरिकली सिमेट्रिक स्टेट एस वन विद द वन रीडियल नोड रीडियल नोड किता दे रहा है वन इसका मतलब सवाल ने क्या बोला एन माइनस एल माइनस वन की वैलिव कितनी देदी उस की बात कर रहा है यहां यहां पर भी क्या बात करें तो चीड फैर एनमायनस वन की वैलियोस ने वन देदी ठीक है इसकी ऐनरजी जो है वह एकुल कि इसके हैं ग्राउड स्टेट ऑफ ऐनरजी ऑफ हाइड्रोजन आट्व तो चलो ठीक है लट्स आट देखते हैं कौन-कौन से सवाल पुछे गए से स्टेट एस्वन के लिए अभी हमने फाइंड आउट किया इस से एस्वन के लिए क्या निकल गया तो यहां पर तो आंसर क्या निकल गया ऑप्शन भी चलो ठीक है आसान सवाल था यह देखते हैं जो हमने कल नहीं देखा था the energy of state s1 is the unit of hydrogen atom ground state energy अगर मैं बात करूँ एनर्जी यानि e equal to क्या होता है आपका 13.6 इंटू n स्क्वाइर जैड स्क्वाइर अपॉन एन स्क्वाइर होता है चलो ठीक है अब energy of state s1 in the unit of hydrogen atom किसमें उनिट of hydrogen atom में निकालने कहालना ऑगर यहां पर बात करें पर यॉर्ञाएं कितनी होगई थी हैहां पर N यांकि वैलियू की Ground State के अंदर एनर्जी होती है है ना क्या Hydrogen के जर मैं Ground State के अंदर एनर्जी बात पूँ थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रोन वोल्ट होती है या ना बोलो यही होती है तो इसको मैं कह सकता हूं Hydrogen Energy है टॉजन की Ground स्टेट में एनर्जी मल्टीप्लाइबाइब Z का मतलब 3 का Square हो गया और N का मतलब कितना 2 का Square हो गया बिल्कुल सही कहां तो यहां से जो मेरे पास Energy निकल के आई क्या वो मेरे पास निकल के आती हाइट्रोजन की Ground State के Energy multiply by 9 upon 4 हो गया और अगर ये 9 upon 4 हो गया तो मैं कह सकता हूँ solve करने पर के यही निकल के आ रहा है लबबग हाइट्रोजन की Ground State की Energy multiply by कितना हो जाएगा यह हो जाएगा आपका 2.25 हाया ना अरे हाया ना बोलो भाई क्या यही निकल के आया तो कौन सा Option Correct हो गया Option Number यहाँ पर C Correct हो गया Option नमबर C Correct हो गया यह जैएएडवांस 2010 का सवाल यह चलिये ठीक है अगला सवाल देखते हैं अगला क्या है the orbital angular momentum a your orbital angular momentum quantum number of state is a orbital angular momentum quantum number of state is यानी सिंपल इसने क्या पूछा इसने आपके पूछ लिया यह की वैल्यू बताओ कि स्की बताओ को एल की वैल्यू बताओ अब अगर सवाल को हम ध्यान से देखें सवाल को अगर हम ध्यान से देखें तो सवाल नहीं यहां पर एक बात बोली थी कि s2 the state s2 has the one radial note and its energy is equal to the और इसकी energy किसके बराबर is equal to the ground state energy of hydrogen atom यानि इसके energy किसके बराबर तो क्या हो गया 13.6 into z2 upon n2 किसके बराबर हो जाएगी हाइट्रोजन की ग्राउंड state की energy 13.6 के बराबर है बिल्कुल सभी वैल्यू कितनी दे रखें मैं जोए 3 दे रखें कोई यहां estamos दे रखा है तो यहां से场 की वैल्यू कितनी आ गई 30 को अगयी थिनकल आ गयी तो यहां से मुझे पता है ऐेन माइनस ल माइनस won उन्झे कितना हो गया मिन पास वन रिडियल सोगिंदी रखा तो वन आ गया कितनी है यह हैं कि फाइंड आओट करनी है माइनस वान इक्वल टु यहां से अगर हम देखें हैं रहल कितना निकल के आगया है यहां से रहनी यह जो बात करने किसके लिए बात करें ठीपिके लिए बात करें और इसने पूछा क्या ऑर बिटल एंगुलर मुमेंट्म क्वां सवाल है अगला सवाल अब देखते हैं लिमिटेशन सब्सक्राइब क्या रखा है क्योंकि यहां पर क्या है कि कई बर सवाल यहां से पूछते हैं यहां पर आपको पता है अगर आपको जैएडवांस की सीरीज आप देख रहे हो तो आपको इतना पता है कि एक बार देख लेते हो तो आपको दुबारा कहीं और जाने की ज़रूत ना पड़े क्योंकि यहां से सारी कीज़े स्वाल सकती है बोहर थे डास नोट इसलिए फेल हो गया आगे बात करें बहर मोडल इस अप्लिकेबल ऑनली फॉर बिल्कुल सही सिंगल एलेक्ट्रों स्पीसिस के लिए तो जाहिर सी बात है वई सभी एटम सिंगल एलेक्ट्रों नहीं होते हैं उन सब के लिए है अप फेल हो गया बरबाद हो गया आगे बढ़ते हैं वाई दा एंगुलर हम जो हमने पहले बात करी कि एंगुलर मोमेंटा एंच अपन टूपाई होता है क्यों होता है अब अगर कोई सवाल पढ़ते हो कोई चीज हम पढ़ते तो मिसमें सवाल था वाई क्यों होता ऐसा इसके पास बोहर के पास कोई आंसर नहीं था क्यों होता है इसा बौहर के पास कोई आंसर नहीं आ nowhere यहां पर बौहर क्या हो जाते हैं क्योंकि जायर सी पात है अगर हम बात करें अगर पूछा तो आपको उसका ना अनसर आनपना अगर आंसर आता है तो आपको तो डीजन इप्टा होगा क्यों की तीचर हर स्टर्डिंग वढ़ा था कि ईलेक्ट्रोण अगर चार का अरौंड उसके न्यूग्लेस के अरव्ड गूम रहा है तो फो अगर एनरजी को क्यों नहीं नहीं करते हैं एनेरजी निकलती क्यों नहीं निकलती इसके रीजन के बारे में उसने कुछ नहीं बता magnetic field some final lines were observed in the line spectrum वहर theory does not explain the splitting of spectral line वह स्पेक्ट्रल नहीं बता पाए कि क्यों hydrogen spectrum की अलग-अलग splitting बनती है क्यों क्यों डिफ्रेंट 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 की lines बनती है यह नहीं बता वह इसका मतलब वह स्टार्क एफेक्ट एंड जीमन एफेक्ट के बारे में कोई भी कोई information नहीं दे पाए उनके पास पूछा गया कि स्प्रक्ला ने ऐसा क्यों बनती है नहीं पता था बोहर बहर को पता ही नहीं था नहीं हो तो उनको नहीं पता था तो यहां पर क्या हो गए वह चीज़ यहां पर भी वह फेल हो गया तो यह कहते है limitations चाना क्यों जरूरी है क्यों कभी कभी थे के अकॉर्डिंग सवाल इन पर आता है यह भी क्या है क्योंकि आप चैप्टर यह क्या है आपका numerical भी है तो दोनों चीज़ें पता होना बहुत ही जरूरी चलिए अब आगे बहें बरते गहाइन स्पेक्ट्राम के बारे में बात करें सब्सक्राइब चले देखते हैं बैना excited electron return to the lower energy level कोई भी खाइए एनर्जी लेवल से lower energy पे या टो क्या करता it can return to me we are producing radiation of different wavelength क्या करेंगा डिफ्रेंट को कि मीट कर रहा है स्पेक्ट्र लाइन बना रहा है तो इसी चीज को क्या बोलते हैं जिसे यहाँ पर देखें इसे आप उपर हाइयर लेवल से लोभव लेवल पर रिडियेशन इमीट करें यह रिडियेशन ही तो क्या है आपकी हाइट्रोजन इस स्पेक्ट्रम बनाती है जैसे यहां पर देखे हम हमारे पास लाइमन आती है लाइमन के अगर मैं बात करो तो एन एक्वल टू वन से इंपाइन जाता है बामर आती आपको पता है इंपॉर्टन सबसे पहले इसी को इडेंटिफाइग किया गया था क्यूंकि यह वेजबल रीजन में मिलता है फिर क्या आता है पाश्चन सीरीज आती है इन ब्रैकेट पेफून हमफ्री में जो हमारे पास कंसिडर करते हैं इन त कि बत कर आए बीटए बात करें तो सेकिंड लाइन गामा बात करें तो अगर डेल्टा की बात करता तो फोर्ठ लाइन बोलतेां और व्रूर्ट mind लाइमन के बात करते हुआ आपको उसको डेल्टा लाइन बोलते हैं इस तरह से आपको दिया हो सकते हैं पूछे आप से वान पूछे तो अगर लाइमन के बात करें तो एक टेबल बनाई है जिनके लिए के लाइमन है दी देख सकते हूँ लाइमन के लिए आगे बढ़ते हैं आएक्जामपल देखते हैं अएक्जामपल सवाल देखो और यहां पर बात करें तो यह भी कया होगा मैरे पास लिए थे सब्सक्राइए को चारए यहां वात कर रहा है मुझसे पोरा एनी गिवन सिरीज अव स्पे्टरल लाइं एंटोमिक है टोजल लेट डैल्टा वी बार एकवल टू-d max minus V minimum V minimum be the different in the maximum and minimum frequency is centimeter inverse the ratio of Lyman and Bauman का मुझे ratio पता करना है चलिए ठीक है अगर मैं इसको ध्यान से देखें स्टार्ट करते हैं तो यहां पर हम देखते हैं ठीक है अगर मैं बात करूं लेम्डा नहीं है इसको बोलते हैं बात करें वन अपॉन लेम्डा यह हम इसको बोल देते हैं वेव नमबर इक्वल टू वन अपॉन यहां पर देखें तो आर इंटू वन अपॉन n1 square minus 1 upon n2 square ले ले लेते हैं अब अगर मैं बात करूँ maximum की तो maximum के लिए क्या होता है बिटा n1 equal to 1 से किसके बारे में बात करें या पर किसके बारे में लेमडा यानि wave number के बारे में बात करें यानि n1 से लेके n क्या होगा लेकर अगर n2 infinite होगा तब वहां पर क्या है आपका V Max बात कि लिए किसके लिए लाइमन के लिए यानि n1 n1 क्या है और n2 कह एंज इंटल आंगा और और अगर आपका एन वण आपका वण है और एंटू आपका है तो आपका भी इनिमम आ इस सवाल में इतना सही कंसेप्ट लेंडा में ज़ादा सवाल कराते लोग लेंडा की फॉर्म में ज़्यादा सवाल करते हैं तो वहां पर लोग यह घ्रबर हो को let's move to the question question पर वापस आए तो अब यहां पर लैम्डा मैं मैं मैक्स की बात कर रहा हूं तो अगर मैं मैं मैंस मिनिमम करना है मुझे शो होगा मैं मैक्समिमम मैं मिनिमम करना मैं करना है चालो कितना और चीक है और वन से इनफाइनेट है तो और ही कि माइनुंस का अरेच एंटो यह कितना हो गया याणि ठ्री बाइप वास फस ठीक है यह कितना आगया आपका 3 by 4 यानि solve करने पर कितना आया यह 1 by 4 ऑफ आरेच यह आगया मेरे पास किसके लिए यह आगया फोर लाइमन डल्टा वी बार फोर लाइमन चलो ठीक है डल्टा वी बार फोर लाइमन आगया अब यहां पर हम देखते हैं डल्टा वी फोर बामर सिरीज के लिए तो बामर सिरीज के लिए अगर मैं डल्टा वी क्या है यह आपर maximum wave number maximum not delta this is not delta not delta not delta अगर वेव नमबर की simple बात करता हूं वेव नमबर अगर मैं maximum की बात करूं तो कितना हो जाएगा आरेच इंटू कहा जाएंगे n1 से कहां पर हम बामर के लिए तो n1 कहां टू से स्टार्ट होता है तू से कहा जाएंगे हम लोग कि एंटू पर जाएंगे और मैकसि मां मिनिमम म के लिए गलती होती है घरते जाहँ जाद कर लो कि यह ऐग्या मिनेमुम का यह आ गया मिनिमं सा यह आ गया मिनिमम में हम और यहाँ पर अगर देखें तो तो this is maximum तो maximum कितना निकल के आगया लीं हो जाएंगा तो आरेस्ट लीडियत कितना हो जाएंग gay कि तो एन हों तो zat आपन टूछे को दों तो फूर और 9-4 कितना हो जाएगा यह मेरे पास 5 अपन 36 और मैक्सिमम कितना जाएगा मैक्सि माझायगा मेरे पास एन फोर यहीं वन अपन फॉर है तो अगर मैं स्टाट करों किसके लिए स्टाट करते हैं यहां पर अगर मैं बेटा निकालता हूं कि सके लिए擊 क्ट के लिए तो वह कितना निकल के आता है मेरे पास वह निकल के आता है 1 by 4 r minus का 5 upon 36 r solve करने पर कितना निकल के आता है 36 lcm ले लेते हैं कितना हो गया 9 minus 5 r यानि कितना आ गया 4 upon 36 r इसका मतलब कितना 1 upon 9 r निकल गया ठीक है यह आगया 1 upon 4 वह आगया 9 upon 4 अगर मैं क्या करूं इन दोनों का लेता हूं लायमन के लिए कितना रख आपको दोनों का सोरी दोनों का रेशो लेने पर हम लोग यहाँ पर लेद देशो तो रेशो कितना हो जाएगा यह चेंज इसका लाइमन का डिवाइड़ बाई चेंज किसका अगर मैं वार्मर सिरीज का लेता हूं मिरे पास कितना निकल के आता है देखे तो यह यह कितना है वन बाई फॉर ओन बाई फॉर डिवाइड राज़ डीवइड बाई कितना बन लाइन अठै डीकिते हूं म्हीं कितना हो गया नाइन बाई फॉर और जल्दि कर सकते सवाल इसी तरीकरी के कर पूछा था hydrogen spectrum ते पूछा भी गया तो चलिए एक और सवाल देखते हैं थोड़ा अच्छा सवाल है दिखते हैं कैसे सवाल को हम इना hydrogen like sample इना सवाल को देखिए समझे पढ़िए और फिर देखिए कैसे सवाल करेंगे in a hydrogen like sample electron is in second excited state the energy of 4th state of the sample is minus of 13.6 electron volt the incorrect statement is मुझे पूछना है कौन सा इसमें से incorrect statement सवाल देखा सवाल समझा सवाल ने कहा एक हाइट्रोजन लाइक सेंपल है एक हाइट्रोजन लाइक सेंपल है सेंपल एक्स वाइज हमें नहीं पता उसका जो सेकंड उसके इसन सेकंड सेकंड एक्साइटेड स्टेट में एक्साइटेड स्टेट का मतलब एन कितना थ्री हो गया दा एनर्जी ओफ फॉर्थ स्टेट ऑफ दा सेंपल यानि एनर्जी ओफ फॉर्थ स्टेट ऑफ सेंपल यानि स्टेट कितना फॉर्थ स्टेट ऑफ दा सेंपल इस सेंपल के सिख्स है तो इंकरेक्ट स्टेट्मेंट बताना है सबसे पहले स्टार्ट करते हैं की मुझे रखा है कि 13.6 इंटू जैड और स्कॉएयर याँ पर हम ले लेते हैं सिंपल कि अग्ध क皗ांज है चलो ठीक है यहां से अगर हम देखें तो थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू जैड की वैल्यू कितनी है नहीं पता एटम तो पूछा यह मैं से तो जैड का स्कॉइर और एन की वैल्यू कितनी है पूर दे रखें तो फॉर का स्कॉइर कितना माइनस ओफ थर्टीन पॉइंट सिक्स थर्टीन पॉइंट सिक्स कैंसल आउट हो गया तो यहां से देखो जैड की वैल्यू कितनी पूछा था अटॉमिक नंबर आप एलिमेंट इस फॉर तो बिल्कुल सही यह करेक्ट स्टेटमेंट नहीं होगा क्यों कुए इसने इं ग्राउंड स्टेट का मतलब क्या हो उसने एन कितना दे दिया आपको एन दे दिया 20 फ्रॉम द ऐस्टीन एन्टों कितना दे दिया उसने एंटु दे आपका थ्रे excited state मतलब एक जादा होता है तो यहां से अगर हम देखें नमबर सक्क लाइन n2-n1 और क्या आता है यहां से n2-n1 plus 1 divided by 2 अगर मैं solve करूं यहां से solve करूं तो 3-1 3-1 plus 1 divided by 2 यहां से कितना अंसर निकल में यह रहा है और स्थेट्मेंट क्या कर रहा है एक 25 electron electron photon can set a free electron from second excited state to sample सेंपल मिसेंटि फोटव व गिराँ तो वह एक यलेक्टॉन को रिलीज कर देगा क्या氣 सच है कैसा होगा K्यास हो सकता है तो चलो चेक करते हैं तो अगर मैं एनर्जी की बात करूं तो माइनस ओफ थाटीन पॉइंट सेक्स इंटू जैड इस्क्वाइर जैड कितना है आप फॉर का स्क्वाइर डिवाइड़ बाई मेरे पास कॉंसा एक्साइड़ स्टेट दे रखा है सेकिंड का मतलब क्या हो गया एंड की वैली हो गई थी का स्क्व अगर ऐसा है तो इसने बुला 25 इलेक्ट्रों इससे जादा ही कर रहा है ना बिल्कुल सही इलेक्ट्रों फ्री कर जाएगा यानि यह भी सवा यह भी ऑप्शन सही है यानि यह भी आंसर नहीं होगा ऑप्शन नमबर डी चेक कर लेते हैं सेकिंड लाइन ओफ बामर सिरीज of the this sample has the same energy value as the first excited state of energy of hydrogen atom अगर फ्रस्ट एक्साइटेद स्टेट ऑफ हाइट्रोजन अटम दे रहका फ्रस्ट का मतलब n की वैल्यू कितनी होगा यहां पर लेली हमने टू फ्रस्ट सेम्पल हैसेम अनर्जी वैल्यू अगर फ्रस्ट एक्साइटेद इनर्जी ऑफ हाइट्रो कि 21 में सट आपकी एंड2 से एन क्या हो गया थ्री से कहा जा रहे हम लोगं फोर में जा डर जा एंगर वील्ज करता हूं यहां पर हम लोग! energy calculate कर लेते हैं कि छोटे से पार्ट में energy calculate कर लेते हैं यहां से अगर मैं energy calculate करूं तो माइनस का 13.6 कितना 13.6 वन अपॉन कितना हो जाएगा यह हो गया मेरे पास यहां से देखे तो 9-1 अपॉन कितना 16 ठीक है यहां से इसको सॉल्फ करेंगा और क्या दे रखा उसने उसने दे आसान सवाल अगेर अब देखते हैं हमने यहां पर क्या किया हमने बोहर मॉडल और हाइट्रोटन स्पेक्ट्रम को कर दिया खत्म क्या कर दिया अब जो हमारे दो टॉपिक और बचे हाइजिंबग प्रिंसिपल और डूवल नेचर यानि डी ब्लॉग ली वेवले इनके बा या डी ब्लॉग वी हाइफोथिसिस और सेकिंड वन इस हाइजिंबर्ग अंसर्टिनिटी प्रिंसिपल चलो ठीक है देखते हैं हमारे डूवल नेचर डी ब्लॉग ली क्या कहता है इसका सिंपल आपको फर्मला यादर ने क्या कहता है यह कहता है कि जो आपका वेवलेंथ ह यहां ब्लॉगल क्यों जो वेवलेंथ होती है किसी भी वेव की होती है उस रिलेशन ने पताया कि एक तो होता है dual behavior होता है वहां से हम देखें तो तो डो टाइप का वेव है और पार्टिकल नेचर वह था है वे नेचर था था एक नेव पार्टिकल था mc-square mv square ठीक है एनजी कैसे डिफाइन करें mc-square से h new equal to mc-square स्वाइब करें यहां से देखो लेंडा की अन्हानी लेमडा इकॉल to हब वागता है इस के बारे में जादा चर्चा करेंगी इसी के बारे प्लांक obsessed लेंड़ डब्लोगी वेव ख P is the D blogly momentum P is the D blogly momentum P is the D blogly momentum चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं dblogly इन टरमस अब दो अगर kinetik energy दो D blogली का जो मेन formula है मेरे फ़र्मिला यही है H lambda iqal to H by P Hi यह है इसको डिफरेंट दिफरेंट तरीके से लिख सकता है momentum को हम क्या थान्य सको kinetic energy के form में लिखें तो इसका लेमड़ा इकोल टू एच अपॉन अन्डर रूट ऑफ तू एम इंटू काइनेटिक एनरजी अलग-णाफ में इसके हम लोग कि अलग अलग फॉर्म हम क्या कर सकते हैं इसको डिनॉट कर सकते हैं यहां पर हम इसको जैसा हमें फॉर्मला चाहिए यह जैसा आपको डी ब्लॉग लिका फॉर्मला चाहिए वैसा ही उसके अकॉर्मला क्या निकलेंगे इनके आंसर निकलेंगे आपको डी ब्लॉग फॉर्मल लिए अलगल हमें फॉर्मूलेस रिक्वार होते हैं चलिए ठीक है आगे बढ़ते हैं वेना चार्ज पार्टिकल मालों अब चार्ज पार्टिकल घूम रहा है तो किया हो जाता है क्यू इंटु वॉल्टेज अब यहां पर आपने काइनेटिक एनर्जी रखी है इसकी जिगह क्या कर दो क्यू इंटु वी रख दो तो लेम्डा अब वोल्टेज की फॉर्म में आ गया और सिंप्लिफाइब करते हैं तो लेम्डा एक्वल टू क्या हो जाता है वान फिफ्टी अपॉन वी से जो आपका वोल्टेज निकला किसमें निकला काम की चीज़ है कई यह फॉर रख दे रखा इस यह वी एक बाद सवाल है कि बहुत साओ में सब्सारे सवाल बीडिया अलफा पार्टिकल के लिए कितना होता है 0.10 0.101 एंगस्ट्रम अपॉन अदर डेल्टा वी डेल्टा वी इज डा वोल्टेज डेल्टा वी इस दा वोल्टेज चलिए और प्रोटों क के आगे देखते हैं अगर काइनेटिक एनरजी यहां से जो में चीज निकलती कि जो आपका और बिटल में क्या कर रहा है सराउंड कर रहा है वह उतना वेव यह जितना कंप्लीट वेव बनेगा जो वेव बनेगा उसके अक्वाडिंग उसका और बिटल भी बता सकते हैं यहां पर मुझे पता चला कि जितने नंबर वेव होंगे जितने नंबर वेव होंगे उसी और बिटल में क्या होगा मेरे पास इलेक्ट्रों प्रेजंट ज़रूरी है में ज़रूरी है इम्पॉर्टे जिसमें में गलती नहीं कर सकता चलिए यहां से देखिए यहां से mvr of angular momentum which is in the integer multiple of n h upon 2 pi h upon 2 pi यहां से मुझे मिला कि h upon 2 pi में ही क्यों घूमता है क्यों वो चीज यहां से explain वो चीज डी ब्लॉग लीन एक्स्प्लेन के रहें जो लिमिटेशन थी ना जो लिमिटेशन थी बोहर की उसी ने एक नई थियोरी को जनम दिया तो लेट स्टार्ट एक वन एक्जामपल इफ लैम्डा नॉट इस देखो अच्छा बहतरी जो जई एडवांस का सवाल आया था उसके according ही सवाल है सिमिलर सवाल है अच्छा सवाल है कभी सवाल इस पर भी पूछे सकते हैं अगर डेरिविशन का आया था इफ लैम्डा नॉट इस दी थ्रेशोल्ड वेवलेंग्थ फोटो एलेक्ट्रिक इमिशन लैम्डा वेवलेंथ ऑफ लाइट फॉलिंग उन्दा सर्फेस ऑफ सफनेंट ओ अम मास उसलेक्ट्रों धन दिवल्ग लिवेवलेंथ आफ इमीटेड एलेक्ट्रों दिवनिवां यहां पर देखे थोड़ा सा तो आपको पता है क्या होता है क्या होता है करें यहां पर क्या होता है है हुआ अगर मैं काइनेटिक एनेर्जी और सिंप्लिफाई कर दूँ है यहांसे हो जाइा काइनेटिक एकुए हजाए है हची उपॉन हभी एज certainly पिल्कुल सही अगर मैं काइनेटिक एनेर्जी को तो क्या हो जाता है इनेटिक एनेटिक के एकपॉन है लामडा माइनस ONE अपॉन लामडाघ़ थोड़ा इसको सिंपलिफाइ कर देते हैं का Sax자가 से यह ओगया यह लेमड़ा इंटू लेम्डा नौट लेम्डा नौट Beim कि ऊप जल्ला इसकी देते हैं ओब मुझे पता है जो डी ब्लॉगली वेवलेंट क्या होती है लैम्डा इक्वल टू होता है मिरे पास एच अपॉन अंदर दा रूट ऑफ टू एम काइने टेकिन आया ना यह फॉर्मुला भी हम पढ़के आए हैं देखो आओ दिखाते हैं देखो सिंपल फॉर्मुले अगर याद है न तो जोर तोड़के ही सवाल बनता है जोर तोड़के ही सवाल बनता है बिल्कुल सही सथ जोर तोड़के ही सवाल बनता है चलो यह है मेरे पास बिल्कुल है काइनेटिक एनर्जी क्या निकल क्या ही वहां से यहां पूट कर देते हैं जो यहां से निकल क्या कर इसमें पूट कर चलो ठीक है यहां से लेमडा गर मैं देखूं तो लेमडा इक्वल टू पूट कर रहे हैं हम लोग क्या आ जाएगा यहां से एच अपॉन अंडर दे रूट ऑफ एच अपॉन अंडर दे रूट ऑफ रूट ऑफ क्या आया यहां पर इस इस कॉल्ट टू इन्टू एम अंडर रूट में देखे तो एच सी वह क्या हो गया इक्विशिन वन से लेमडा माई लेमडा नॉट माइनस लेमडा डिवाइड़ बाई लेमडा नॉट इन्टू लेमडा हो गया यह हो गया मेरे पास ठीक है अब अगर यहां पर देखें अंडर रूट की बात है थो इस लेमडा से लेमडा को कट कर देदेंंगे इस लोग तो यहां से क्या कर देते हैं स्क्राइब काट गया कटीक है अगर एच चाट गया तो ह ambassadors लेम्डा की वैलिव कित्ते निकल के आई थोड़ा सब साइड में लिख लेते हैं दर्वाइस है उपर लिख लेते हैं इसको वहां पर हम अपने यहां से जो मेरे पास लेम्डा की वैलिव क्या थी हो mechanical क्याती है this is called under the root of h upon under the root of h upon two into m यहां पर क्या आगया c under the root of क्या हो जाएगा under the root of lambda not minus lambda divided by lambda not into lambda और थोड़ा और सिंप्लिफाई करें इसको ऊपर लेके चले जाते हैं यहां से क्या हो जाएगा मेरे पास जो lambda इक्वल्टू है रिमूब करते हैं इसको यहां पर हम लोग यहां पर थोड़ा सा रिमूब कर देते हैं इसे क्या आता है मेरा लैम्डा इक्वल्टू अंडर दर रूट ऑफ एच इन्टू यह जो नीचे वाए टम में इसको पर ले जाते हैं लैम्डा नॉट इन्टू लैम्डा दिवाइड़ बाइड़ टू एम इन्टू लैम्डा नॉट माइनस लैम्डा यह पूरा अंडर रूट के अंदर तर्म आगे तो अगर हम यहां पर ध्यान से देखे त कौन सो ऑप्शन हो जाता है अगर देखे तो अंडर रूट का मतलब पावर क्या होजाती है वजा यह आपको यह फॉरमला नहीं पता हम नहीं पता हम बूल गया तब कैसे करेंगे तब कुछ मत करो आपको पता है लैमडा इकौल डू क्या होता है आपको अच्छे से बता है लेंड़ एक्वल टू क्या होता है एच पॉर पाइगा है मुमेंटम कर सकते हो की सब्सक्राइब बनादो इसको एंटर्म काइनिटेगे निर्जी पता है आपको हाफ होता है उस तरम में बना के फिर पुट कर दो तब भी आंसर आएगा कर सकते हो हर तरीके से कर सकते हो आसान तरीके से भी और अगर कुछ चीजे याद थे तो भी कर सकते चलो ठीक है आगे देखते एक और बात करो 2 pi r equal to relation होता है n lambda इस relation पे ही सवाल है first bohar orbital के गर में बात करो तो n के value कितनी हो गई 1 r के value कितनी हो गई a not के बनाबर a not क्या है मेरे पास 0.529 angus strong ठीक है चलो लेट स्टार्ट तो 2 into 3.14 multiply by 0.529 equal to lambda lambda की value कितनी निकल के आ गई solve करेंगे इस विल भी 3.32 angus strong question का अंसर कितना निकल गया option number 2 यह है आपका j advance 2005 का सवाल देखनो j advance में कितने आसान सवाल पूछे जारे हैं हमने कितने hard hard सवाल कि हैं हम कितने मुश्किल सवाल कर रहे हैं जई advance तो कुछ नहीं पूछता है बहुत आसान पूछता है अगर हमें पता है अगर हम कर सकते हैं तो आसान तरीके से कर सकते हैं चलिए ठीक हैं अगला सवाल सवाल देखते हैं अगला सवाल से थोड़ा चोटा सा कंसेप्त पढ़ लेते हमने क्या किया हमने आपका डुवर लेटर पढ़ लिए डूएल नेचर के बारे में पढ़ लिया थाई प्रिफजिएज कर पहां कि हम किसी भी कोई भी मेरे पास पर्टिकुलर अगर मेरे पास अग्रिम्स प्रिफिपल हम अगजेक्ट लोकेशन या पोजिशन और मोमेंटम कि है वहात ही एलडर्स आनि हम उस्का मोम्हेंन्टम और इसके एग्जेक्ट पोजीशन को एक ताइम पर पता नहीं 係चậu अगर आपको उसका मोमेंटम पता है तो आपको उसका मोमेंटम नहीं पता हो यह बताता है साहिन पर एक ही पता कर सकते हैं 2 ग完全 और कर प्रिंसिपल क्यों गरते हैं आपको पता है जैसे ही आप क्या करोगे था इस प्रिंसिपल था प्रिंसिपल फो तो प्रिंसिपल के नहीं लगता लेकिन microscopic particle just like electron proton इन सब के लिए क्या होता है आपका Heisenberg principle लगता है क्यूं ऐसा होता है इसको समझते हैं इसके formula के थुरू हमारा पता है डेल्टा एक्स इकॉल टू डेल्टा पी एच अपॉन 4 पाई होता है मालो आपको किसी की position पता चल गई क्या हो गई आपको किसी भी एक और की position किसी भी आपको पार्टीकल कोई भी आपका when सींपल ainda माइक्रोस्कोड पॉजिशन पदा चल गई तो चल गई तो क्या उसकी पोजीशन में जो अनसर्टेएटी है तो क्या उसकी पोजीशन में जो अंसर्टेइंटी है तो क्या वो सकते हैं इस तरीके समसा मत सकते हैं कि क्यों एक सर्च पता कर सकते हैं या फिर हम क्या कर सकते हैं डेलटा Ek Rox X is a uncertainty in principle uncertainty and error in position and delta P is an uncertainty and error in momentum then remember क्या धिया रखना है आपको कि इसकी value इसकी direct value धियान रख लेना यह होती है इसकी direct value धियान रख सकते हो अगर इसकी direct value धियान हो अपा नाम से सवाल को सब्सक्राइब कर सकते हो जल्दी से अब एक सवाल दे रखा है आप ने जो पढ़ा इसके ऊपर एक सब्सक्राइब सवाल है अब प्रोटोन is a proton is accelerated accelerated to 1 by 10 of the velocity of light यानि लाइट का कितना 1 by 10 से उसको क्या है हमने फेका इप इट्स वेलोसिटी कैन बी मेजर विद द प्रिसीजन यानि प्रिसीजन कितना plus minus 1% then what must be the uncertainty in position of position in meter निकालना है मुझे delta x find out करना है क्या find out करना है मुझे delta x find out करना है चलो ठीक है Heisenberg principle क्या कहता है Heisenberg principle कहता है delta x into mass into velocity is greater than equal to h upon क्या होता है वो पाई होता है चलो ठीक है अब मुझे delta x find करना मुझे तर वेलोसिटी की बात करो तो तो वेलोसिटी कितना दे रखा है 3 into 10 की पावर 8 का 110 लेलो इसका तो वेलोसिटी है कितनी 3 into 10 की पावर 7 मीटर पर सेके लेकिन अगर मैं uncertainty की बात पूर तो प्लस माइनस 1 परसेंट प्रसेंट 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 है एक्चुल में जो मेरे पास uncertainty निजो एरर निकल गए एरर कितने निकल गए 3 into 10 की पावर प्लस 7 into 1 divided by 100 तो यहां पर uncertainty in velocity कितने निकल गए आपके 3 into 10 की पावर 5 निकल गए अब यह है मेरे पास क्या डल्टा भी मीटर पर सेकेंट चलो ठीक है अब proton की बात करें तो proton के लिए mass कितना होता है mass equal to 1.67 into 10 की पावर माइनस 27 kg होता है चलो ठीक है सारी वैलियो जा गई तो रख देते हैं start करते हैं formula input करना यही बस इस सवाल में यही क्या है यही सवाल का क्या है बस एक basics है एक अच्छा सवाल भनता है तो यह मंता है इसके अलावा एक और अच्छा सवाल बनता है वह भी हम करेंगे इसके अलावा एक और अच्छा本動画 च्छोटा यहांस और निकाला है तो जैसे आपने क्या किया क्या है यहा से डिल्टा डा अर्सपंर करते हैं जैसे हम ने रखा थी इंट की पावर क्या निकल गया फाइव डर्टा है और 1.67 इंटू 10 की पावर माइनस का 27 equal to में रख लेते हैं जब भी हम solve करने लगते हैं h कितना है 6.62 इंटू 10 की पावर माइनस ओफ 34 और 4 और क्या है आपका pi चलो ठीक है तो delta x अगर मैं निकालता हूं तो delta x delta x equal to तो कितना हो जाएगा मेरा this will be 6.62 इंटू 10 की पावर माइनस का 34 divided by यह इधर चला गया तो 3 इंटू 10 की पावर कितना 5 multiply by यह कितना जाएगा 1.67 इंटू 10 की पावर 27 तो यह हो जाएगा आपका 1.67 इंटू 10 की पावर माइनस का 27 और बस इसको solve करें और यहाँ पर क्या दे रखा है यहाँ पर मेरे पास 1 अपन 4 पाई भी दे रखा एक चीज़ कर सकते हैं तीन से इसको कर देते हैं 2.2 2.2 के अप्रॉक्स कर देते हैं इसको तो डेल्टा एक्स का अंसर देखो यही आ रहा है इसने क्या रखा 451.67 10 के पाउर माइनस 12 मीटर के फॉर्म में क्या आगे मेरे पास डेल्टा एक्स की वैल्व निकल के आए क्या यह डेल्टा एक्स की वैल्व निकल है जो सॉल्फ करने पर इतने निकल के आती है यह आसान सवाल है यह इसका अगर जेड़ांस का पर आसान आता है आसान यह इजी आता है तो यह सवाल पूच सकता है थोड़ा सवा फोड़ा सा अगर घुमाता है तो यह सवा इक बार सवाल को आराम से देख के पढ़ो और सोचो कैसे कर सकते कैसेucks पर कुछ नहीं सवाल में देखो अब फोटोन ऑफ एनरजी 4.5 इलेक्रोन वोल्ट स्ट्राइक ओना स्ट्राइक ओना मेटल सर्फेस वर्क फंक्शन कितना दे रखा है वक फंक्शन आपको फाइल दे रखा है फ्री एलेक्रोन वोल्ट इफ अनसर्टेनिटी इन पॉजीशन देल्टा एक ने रखा है ऑ्ट्वेंटीपव अपाउन वोर प्सक्वाइबाइबॉन कितना ओनब्ले या कियाकरना मुझे करना डी ब्लोगली वेवलन्द Фाइंट आंग है चलो ठीक है सबसे पहले यहां पर थोड़ा देखें तो उसने एनर्जी दे रखा है काइनेटिक एनर्जी निकाल लेते हैं बाइद यूजिंग फोटो एलेक्रिफेक्ट काइनेटिक एनर्जी एक्वल्डू कितना हो जाएगा यहां से आगया मेरे पास 1.5 एलेक्ट्रोन वो इसे हम्हें है यहां से लेंडा बात करें लेंडा क्या होता है अगर मैं बात का है सो चया ना करो जल्दी-जल्दी बोलो हां या ना कर दो एक बार क्या पी इक्वल टू है अपॉण लेंडा हो जाएगा बिलकुल सही अब में इसका डिफ्रेंशेशन कर देता हूं विद रेसपेक तो लेंडा तो डी पी अपॉण डी लेंडा इकवल टू है अपॉण लेंडा इसकोर नेगेटिव क्या करते हैं दोनों साइड का मॉ लिया क्योंकि हमें डिफरेंस से तो निकाला है अगर मैंने मॉड ले लिया तो डी पी इक्वल टू क्या आ जाएगा एच अपॉन लैमडा स्कॉार इंटू डी लैमडा क्या यहां पर मैं स्मॉल चेंजिस क्या अगर मैं डेल्टा लगा सकता हूं हाँ या ना बोलो भरी लैमडा स्कॉार इंटू डल्टा लैमडा क्या अगया अगया स्जुट तो सर हीजनबर्ग अंसर्टेٹी प्रिंसिपल क्या है क्या कहता है वो वो कहता है डल्टा एक्स इंटू डल्टा पी इस ट्रेटर दन एक्वल टू हैच उपॉन और सवाल में solve करते हैं तो delta x into delta p equal to h upon क्या लिख देते हैं हाँ या ना बिल्कुल सही सर लेकिन lambda नहीं पता lambda के बारे में नहीं पता तो चलो ठीक है lambda भी calculate कर लेते हैं lambda कैसे calculate करेंगे सर सर हमें पढ़ता है formula पढ़ा है 150 divided by voltage कितना निकल के आया 1.5 हा या ना ये इससे कितने टाइम्स कट गया 100 ताइम्स तो lambda कितना आ गया 10 अंग स्ट्रॉम हा या ना सर पस अब ये सवाल हो गया इस सवाल में इतना concept अगर आपने सीख लिया दो ही तरीके के अच्छे सवाल बन सकते हो दोना हमने ले लिया अगर इस सवाल में आपने ये concept सीख लिया तो अब सवाल के अंदर कुछ नहीं है अब सवाल के अंदर कुछ नहीं है तो यहां से यहां से हमारे पास delta P equal to हमारे पास क्या delta P की value सीधा सवाल में ही रख देते हैं छोड़ो सीधा हम लोग सवाल में start करते हैं यहां हमारे पास यहां put कर देते हैं यहां देख रहा है आपको यहां रख लेते हैं तो delta x delta x मुझे दे रखा कितना 25 divided by 4 multiply by delta P की जिगह मुझे लिख रहा है h upon lambda square का मतलब 10 का square और delta lambda जो मुझे find out करना equal to h upon 4 pi ठीक है low 4 pi कट गया यह कट गया 25 से यह 4 times कट गया तो uncertainty in wavelength कितना आ गया वो निकल के आ गया 4 angstrom क्या इस सवाल में देखो क्या इस सवाल के अंदर कोई calculation पार्ट है नहीं था छोटा सा concept था जो बस इतना समझना था बस इस छोटा सा concept समझ जाता है अगर इस छोटा सा concept आपको clear है आपको इस सवाल को notes में नहीं लिखाना चाहिए क्योंगि अगर इस सवाल को notes में लिखवा देते हूँ लिख लेते हैं पहले तो मिलगता है हां इससे सवाल करेगा इनलेटिकल माइन सेखने की शक्ति डवलप करने कैसे सोचा जाता है तो ऐसे सोचा जाता है यहां से इस तरीके से सोच के हम सवाल कर सकते हैं चलिए ठीक है अगला सवाल है ऑफ फोटोन एंड एलेक्ट्रोन बोथ हार एक्टरेस्ट इनिशली कंबाइंड टू फॉर्म ऑ the wavelength of this photon सब्सक्राइब सब्सक्राइब किस तरीके से सवाल को सोच के सौल्ट किया जा सकता है पहली जो लाइन है इसकी पहली लाइन में सारा राज छुपा हुआ है राज देखो अब प्रोटोन एना इलेक्ट्रोन इनीशली कम इनीशली रेस्ट एंड कमवाइंस तो हाइट्रोजन एक्राउं इसका मतलब क्या दोनों की बीच अगर डिस्टंस की बात कर दें तो बहुत जादा इसका मतलब कितना इनफाइनाइट है मतलब इनफाइनाइट इस पर था पहले और कहां लेके आ गए हम लोग हम लोग लेके आ गए वन पर यानि अगर मैं एनरजी की बात करूं तो इनफाइनाइट माइनस इवन इकुवल टू कितना हाया ना चलो बहुत बढ़िया इनफाइनाइट मतलब जीरू माइनस ओफ थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू जेड स्कुवाइर अपॉन एन स्कुवाइर एकुवल टू एच्सी की वैल्यू कितनी बोली है सवाल ने हमसे वह बोली है ट्वाल थर्टी सेवन पॉइंट सिक डिवाइड बाइ लंग पस अब देखो क्या हो गया यहां से यहां से अगर मैं चेक करूं तो अब किसकी बात कर रहा है है यहां क्या वन में लेकर आ रहा है तो हैट्रोजन के लिए जैड की वैल्यू वन और एन हमें वन दे रखा है चलो ठीक है बस रखते हैं सवाल में त डिवाइड वाइ कितना которого चानल के यहां से यहां से आपका निकल के हैं मेरी पास आगर स्वाल करेंगे इसको कितना गया शानाक चेहिरन होते हैं बस इतना समझना है कंसेप्ट क्या लग रहा है अगर इस सवाल में अगर आप पहली लाइन नहीं समझ पाए तो आप इस सवाल को सॉल भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि सवाल में समझ ही नहीं आएगा कि दिया क्या है ऐसा कि मैं उससे लैंडा find out कर तो अगर इस तरीके की सवाल को करना है तो line समझना जरूरी कुछ नहीं लिए छोटा सा statement लिखा हुआ है लोग क्या करते हैं हम देखतें बड़े-बड़े statement में लागे लोग क्या था हम चोटा सा कंसेप्स भी लेगा ना चोटी सी लाइं में भी कर सकता है परिशान कर सकता है तो चलिए बहुत ही sagte माल पूरा अच्छे सवाल अच्छे कंसर्थ सब सीख लिया अगर हमने यहाहां पर लिया अगर आप सवाल कर सकते हैं इसके एक भी सवाल आपसे नहीं ब्रूसके लिए यहां पर हम करते हैं यहां पर नहीं को खतम करतें उसके पहले चोड़ी सी बात आप से कहना चाहूंगा सफल लोग करते मनलों अगर कोई सफल है इंसान तो सफल इंसान वही करता है जो असफल व्यक्ति कभी नहीं कर सकता है यानि जो सफल है वही महनत करेगा वही आगे बढ़ेगा वही चीजे करेगा वही क्या करेगा सवाल करेगा टेस्ट पेपर देगा वीडियो देखेगा अपने आपको करना है हर तरीका सज़ेइडवांस सेलेक्शन ले ना है और क्या करना है आप लोगों को Sवाल लगाने G हर तरीके का सवाल लगाना आप कर सकते हैं सारे सवाल कर सकते हो फॉर्मूलेज याद करने हर एक चीज याद रखनी है तो जैए डिवांस में बिलकुल दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि इसके सवाल भी आपने देखे आज तक पीवाई क्यूज में इसा कोई भयानक सवाल नही और ढवांस में क्या करनी है अपनी रेंग को स्कूर करना और जो आपका ड्रीम कॉलेज है जिस में आप जाना चाहते हो जिसके अंधर हम क्या करते हube जान में चाहते हैं। ये आप क्या करो किसे अधक्सफल दो क्रेफिशों आप लोगों सभी को All the Best for यो ग्रिए ड्रेव